तो बिहार के बांका में सड़क हादसा होने की खबर है। जिले में वाहन की चपेट में आने से पंद्रह वर्षीय नाबालिग की मौत हो चुकी है। घटना जिले के अमरपुर बांका मुख्य मार्ग पर स्थित परसबन्नी और टेढ़वा पुल के पास की है। मृतक रतनपुर गांव निवासी पंद्रह वर्षीय शिवम कुमार बताया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चलें, मौके से वाहन चालक फरार होने में कामयाब रहा है। घटनास्थल पर मौजूद प्रत्यक्षदर्शियों से मिली जानकारी के अनुसार शिवम अपने पिता के साथ खेतों से साइकिल पर धान लेकर घर लौट रहा था। तभी बांका की ओर से आ रही बस को ओवरटेक कर एक पिकअप चालक आगे जाने का प्रयास करने लगा। इस और इसी दौरान पिकअप ने बेकाबू होकर बच्चे को टक्कर मार दी। हालांकि मौके पर मौजूद लोगों ने पिकअप वाहन का पीछा किया, लेकिन पिकअप वाहन चालक फरार हो गया। जख्मी बच्चे के परिजन आनन फानन में उसको उपचार के लिए बांका सदर अस्पताल लेकर गए, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना से आक्रोशित ग्रामीणों ने घटना स्थल पर वाहन खड़े कर अमरपुर बांका मुख्य पथ को जाम कर दिया। जाम के बाद मुख्य पथ के दोनों ओर आपको बता चले वाहनों की लंबी कतारें जमा हो गई थी। सूचना मिलने पर अमरपुर थाना अध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली और प्रशिक्षु दरोगा धर्मेंद्र कुमार, सैनिक खुर्शीद आलम दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और आपको बताते चलें आक्रोशित ग्रामीणों को शांत कराते हुए जाम को हटवाने का वहां पर प्रयास किया गया। ग्रामीण मुआवजे की अब लगातार मांग कर रहे हैं। थाना अध्यक्ष ने लोगों को आपदा के तहत हर संभव सहायता प्रदान करने का आश्वासन दिया। करीब दो घंटे के बाद लोगों ने थाना अध्यक्ष के आश्वासन पर जाम हटा लिया, जिसके बाद यातायात सुचारू रूप से शुरू किया गया। घटना के बाद मृतक के परिजनों का हालांकि रो रो कर बुरा हाल है। मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने बताया है कि मृतक शिवम मकुंदमा के आदर्श मध्य विद्यालय में आठवीं कक्षा का छात्र था। वह न सिर्फ पढ़ने पर ध्यान देता था बल्कि घर एवं खेती के काम में भी अपने पिता की मदद करता था। शिवम का आकस्मिक मौत पर ग्रामीण दुखी हैं। मौके पर पंचायत के नवनिर्वाचित मुखिया ने पीड़ित परिवार को हर सरकारी सहायता दिलाने का आश्वासन दिया। तो बिहार के मंत्री श्रम संसाधन मंत्री जीवेश मिश्रा नाराज हो चुके हैं। बिहार विधानसभा में जीवेश मिश्रा की कार रोकी गई। जीवेश मिश्रा की गाड़ी को विधानसभा में सुरक्षाकर्मियों ने रोका और डीएमएसपी की गाड़ी को पास करा दिया, जिसके बाद मंत्री का गुस्सा सातवें आसमान पर चढ़ गया। सदन के अंदर भी उन्होंने मामले को जोर शोर से उठाया। देर शाम सरकार के बड़े अधिकारी तलब हुए। बिहार विधानसभा में मंत्री जीवेश मिश्रा के साथ पुलिसकर्मियों ने दुर्व्यवहार किया और उनकी गाड़ी को रोका। नाराज जीवेश मिश्रा ने सदन के अंदर भी नाराजगी व्यक्त की और दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। मामले ने तूल पकड़ा और देर शाम बिहार सरकार के आला अधिकारी तलब हुए। विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा ने डीजीपी और गृह सचिव को तलब किया और पूरे मामले पर जांच करने के आदेश दिए। जीवेश मिश्रा के आरोपों पर अधिकारियों की सफाई सामने आ चुकी है। दरअसल पूरे मामले पर जीवेश मिश्रा सहित बीजेपी के तमाम नेताओं ने नाराजगी जाहिर की। प्रदेशाध्यक्ष संजय जायसवाल ने भी घटना पर चिंता जताई और कार्रवाई की मांग की। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर अब आगे की कार्रवाई की जाएगी।
तो बिहार विधानसभा गेट पर मंत्री जीवेश मिश्रा की गाड़ी रोके जाने के मामले में जिला प्रशासन ने सफाई देने के बाद उनके आवास पर जाकर मुलाकात की। देर रात पटना जिलाधिकारी और पटना एसएसपी उनके आवास मान मनोबल करने पहुँचे थे। बताते चले कि गुरुवार के दिन मंत्री जीवेश मिश्रा की गाड़ी को बिहार विधानसभा के मुख्य द्वार पर डीएम और एसपी के प्रवेश करने के बाद प्रवेश दिया गया था और इस मामले से नाराज होकर मंत्री जीवेश मिश्रा ने सदन में हंगामा खड़ा कर दिया। गुरुवार की देर रात बिहार सरकार के मंत्री जीवेश मिश्रा के आवास पहुँचे पटना डीएम और एसएसपी ने करीब आधे घंटे से ज्यादा का वक्त उनके आवास पर गुजारा। इस दौरान पटना जिलाधिकारी और सीनियर एसपी ने इस पूरे घटना में दोषी पदाधिकारियों पर कार्रवाई का आश्वासन दिया, साथ ही उन्हें मनाने की पुरजोर कोशिश भी की। पटना जिलाधिकारी और एसएसपी से मुलाकात के बाद मंत्री जीवेश मिश्रा ने इस पूरे मामले की जानकारी देते हुए बताया कि यह सरकार के विधायिका का हनन किया गया और इसी का प्रश्न उन्होंने बिहार विधानसभा में उठाया और इसी मामले को लेकर देर रात पटना जिलाधिकारी और एसएसपी उनके आवास उनसे मिलने पहुँचे थे। दरअसल पूरे मामले पर जीवेश मिश्रा सहित बीजेपी के तमाम नेताओं ने नाराजगी जाहिर की। प्रदेशाध्यक्ष संजय जायसवाल ने भी घटना पर चिंता जताई और कार्रवाई की मांग की। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर अब कार्रवाई की जाएगी। तो वहीं दूसरी तरफ प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी रास बिहारी दुबे ने गुरुवार को कस्तूरबा गांधी विद्यालय का औचक निरीक्षण किया, जहाँ स्कूल में कई खामियाँ उजागर हुई, जिससे नाराज बीईओ ने वार्डन को एक हफ्ते में सभी व्यवस्था को सुदृढ़ करने का निर्देश जारी कर दिया। साथ ही कार्रवाई की चेतावनी भी दे डाली है। पटना डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के आदेश पर कस्तूरबा आवासीय विद्यालय का औचक निरीक्षण किया गया, जहाँ पर बीईओ रास बिहारी दुबे ने विद्यालय में छात्राओं के पठन पाठन रहने और खाने पीने की व्यवस्था की जांच की। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले, जांच के दौरान सीसीटीवी का कैमरे बंद पाए गए। यहाँ पानी पीने के लिए आरओ भी खराब थे। बच्चों के सोने के लिए जितनी भी फोल्डिंग थी कई जगहों पर टूटी फूटी थी। पढ़ने के लिए बेंच की जो व्यवस्था थी वह भी ठीक नहीं थी। छात्रों की सुरक्षा के लिए सीसीटीवी बंद पाए जाने, पानी के लिए आरओ खराब होने पर बीईओ ने नाराजगी जताई और वार्डन से इसे जल्द ठीक कराने की मांग की है। सोने के लिए छात्राओं को मच्छरदानी भी दिए जाने का निर्देश दिया गया। स्कूल की खामियों को देख बीईओ ने एक हफ्ते में इसे सुधारने का सख्त आदेश जारी कर दिया। तो वहीं दूसरी तरफ सुधार नहीं होने पर कार्रवाई की चेतावनी दी गई। आपको बता चले, प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी ने बातचीत के दौरान सभी छात्राओं से खान पान और पठन पाठन का हाल पूछा और इस बीच उन्होंने छात्राओं को डेंगू के मच्छरों से बचाव के उपाय भी बताए।
तो बिहार के मुजफ्फरपुर मोतियाबिंद कांड में सीएस के बयान पर ब्रह्मपुरा थाने में आई हॉस्पिटल प्रशासन के खिलाफ केस दर्ज किया गया। आई हॉस्पिटल में ऑपरेशन होने के बाद संक्रमण के चलते पंद्रह लोगों ने हमेशा के लिए अपनी आंखें गंवा दी हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले, जिसके बाद अस्पताल प्रशासन पर बड़ी लापरवाही बरतने का आरोप है। इस मामले में एसकेएमसीएच में इक्कीस मरीज भर्ती हैं, जिसमें ग्यारह ऐसे मरीज हैं जिनकी आंखें निकाली गई हैं। वहीं दस मरीज ऐसे हैं जिनमें संक्रमण का इलाज चल रहा है। इलाज के बाद कल कई लोगों की संक्रमित आंखों को निकाला जा सकता है। अब तक कुल पंद्रह लोगों की आंखों को निकाला गया, जिसमें चार आई हॉस्पिटल और ग्यारह एसकेएमसीएच में भर्ती हैं, जो कि सरकारी आंकड़ा बता रहा है। मुजफ्फरपुर जिले के जोरन छपरा स्थित आई हॉस्पिटल में बीते बाईस मार्च नवंबर को बताते चलें हुए एक साथ पैंसठ लोगों के मोतियाबिंद के ऑपरेशन के बाद सभी लोगों की आंखों में अचानक संक्रमण होने लगा और एक एक कर अब तक पंद्रह लोगों की आंख हमेशा के लिए निकाली जा चुकी है। वहीं अभी करीब एक दर्जन लोग जिन्हें आंखों में संक्रमण है, वे अभी हॉस्पिटल में भर्ती कराए गए हैं। प्रशासन की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार अब तक कुल पंद्रह लोगों का ऑपरेशन किया जा चुका है, जिनकी आंखें निकाल ली गई, जिसमें से चार मरीजों की आंख आई हॉस्पिटल के द्वारा निकाली गई है, ग्यारह मरीजों का आंख एसकेएमसीएच में निकाली गई है।